हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Kunwar Mobile Technical में। दोस्तों आज मेरे पास है Oppo A57 CPH2387। जी हाँ, इसमें FRP लॉक यानी गूगल अकाउंट लॉक है और हम इसे अनलॉक करेंगे without pc. तो हमें सिंपली सेटअप करके अपना वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। दोस्तों इसमें अभी तक का सबसे लेटेस्ट Android वर्जन 12 पर ये रन कर रहा है। तो फ्रेंड्स हम अब यहाँ पे अपना वाईफाई कनेक्ट कर लेंगे, आपको भी कनेक्ट कर लेना है। तो चलिए फटाफट से हम कनेक्ट कर लेते हैं इसको और फिर शुरू करते हैं अनलॉकिंग का प्रोसेस। और ये हमारा वाईफाई कनेक्ट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम आ जाएंगे बैक ताकि टाइम हमारा कम लगे और जल्दी से बाईपास हम लोग कर सकें। बैक आने के बाद हमें फिर से नेक्स्ट स्टार एरो पे क्लिक करके नेक्स्ट करना है। और यहाँ आप ऊपर देख सकते हैं ना, यहाँ सिंबल जो बना है एक्सेसिबिलिटी का, इस पे हमें क्लिक करना है और हम एक्सेसिबिलिटी के एक पेज पे आ जाएंगे। इसको अलाउ करके ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ लिखा है सेलेक्ट टू स्पीक, इस पे क्लिक करना है। सेलेक्ट टू स्पीक, इसके ग्रीन वाले पे क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पे जी क्लिक हो गया और हमारा टॉक बैक ऑन हो गया। ठीक, वेलकम टू टॉक बैक। तो अब हमने यहाँ पे उल्टा यल प्रेस करना है। ठीक है, देखो ऐसे उल्टा यल, यहाँ पे कुछ परमिशन नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। तो यहाँ हम नेक्स्ट पे अभी एक बार क्लिक करके अब ग्रीन वाला ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ आ गया ना, यहाँ उल्टा ये देखो ये आ गया ना, उल्टा यल प्रेस करेंगे। यहाँ पे अलाउ का परमिशन मांगेंगे, हम ऊपर वाले पे अलाउ कर देंगे। और यहाँ देखिए ऊपर ही लिखा है ना, use voice command to control talk back, और नीचे दिया है यूज़ वॉइस कमांड। ठीक है, तो यूज़ वॉइस कमांड पे हमें यूज़ वॉइस कमांड पे हमें दो बार क्लिक करना है और इसके बाद बोलना है असिस्टेंट,
असिस्टेंट।
देखिए अब यहाँ पे कीपैड असिस्टेंट बोलने के बाद हमें कीबोर्ड वाले पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पहले अब हमको टॉक बैक अपना ऑफ कर लेते हैं, वॉल्यूम अप और डाउन को एक साथ प्रेस करके। ये हमारा टॉक बैक, ये देखो नोटिफिकेशन टर्न ऑन कर देना है इसको। टर्न ऑन करके फिर से वही वॉल्यूम अप डाउन को फिर से प्रेस करेंगे और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन आ गया, टॉक बैक ऑफ हो चुका है हमारा।
अब टॉक बैक ऑन ऑफ होने के बाद कीबोर्ड पे प्रेस करके यहाँ पे हमें गूगल टाइप करना है friends, G double O G L E Google. फिर नेक्स्ट करेंगे और यहाँ जी का एक बॉक्स बना है, जी के बॉक्स पे क्लिक करके ऊपर माइक के ऑप्शन पे ओपन क्रोम बोलना है, ओपन क्रोम। अब ओपन क्रोम बोलने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं हमारा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो गया है। अब एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, नो थैंक्स पे क्लिक करेंगे और हम देख सक, आप देख सकते हैं हम गूगल हमारा सर्च बॉक्स पे यहाँ पे क्लिक करना है V N ROM dot net slash bypass. यहाँ ऊपर वाले पे आप क्लिक कर सकते हैं या यहाँ और ऊपर वाले लिंक पे, फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है और हम आ जाएंगे वी एन रोम के ऑफिशियल वेबसाइट पे। और यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं ओपन सेटिंग है ना, यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे और हम आ जाएंगे इस डिवाइस के सेटिंग में। अब मैं दिखा दूँ इसके अबाउट में कि इसका मॉडल और इसका एंड्रॉयड वर्जन क्या है। आपको अबाउट में आ गया, यहाँ देखिए Oppo A57 CPH2387 Android version 12। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमने बैक आना है और आ जाना है सिस्टम सेटिंग में। सिस्टम सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करके सबसे नीचे देखिए बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक करेंगे और <clears throat> फिर से रीसेट फ़ोन लिखा है ना, इस पर क्लिक करना है सबसे नीचे। और ऊपर देखिए रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इस पर क्लिक करके हम हमें इसका रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर लेना है। ठीक है, ये सक्सेस हो गया कंप्लीट। अब फिर दूसरा रीसेट ऑल सेटिंग, इस पर भी दो बार रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करके इसको भी रिस्टोर कर लेना है। ये हमारा दूसरा वाला भी कंप्लीट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखो नोटिफिकेशन आ गया नीचे। और इरेज ऑल डाटा, ये इसको नहीं करना है, इरेज ऑल डाटा सबसे नीचे वाले को क्लिक करके इरेज डाटा, एक बार फिर से erase all data, erase data पे फिर से इरेज डाटा, और ये हमारा सेट रिबूट हो गया फ्रेंड्स। ठीक है, तो जिन भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारा यहाँ बाईपास हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करें दोस्तों, बहुत ही ज़रूरी है सब्सक्राइब करना। तो आप वीडियो पे अभी बने रहिए, मैं आपको शो करा दूं कि ये कम्प्लीटली बाईपास हो गया है। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स, इससे थोड़ा हौसला मिलता है। और जब आप लोग कमेंट करते हैं तो और भी अच्छा लगता है।
इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आप थोड़ा सा वीडियो स्किप या 10-20 सेकंड नेक्स्ट कर सकते हैं। और हमारा, हम आ गए हैं अपने होम स्क्रीन पे, जो फर्स्ट पेज है हेलो का। अब एरो वाले क्लिक करेंगे एरो वाले बॉक्स पे और यहाँ नेक्स्ट, और रीजन में अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू, नेक्स्ट। और यहाँ स्किप नहीं हो रहा था, अब देखिए स्किप पे क्लिक किया मैंने और यहाँ हम नेक्स्ट हो गए। ठीक है, एक्सेप्ट, स्किप, और यहाँ आपको बटन चाहिए तो फिर नेक्स्ट, स्किप, यहाँ वेलकम। ठीक है फ्रेंड्स, गेट स्टार्टेड, और ये हमारा बाईपास कंप्लीट। तो फ्रेंड्स, वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।